ये बात 6 सितंबर उन्नीस सौ बानवे की है जब एक ग्रुप alaska में हाइकिंग के लिए निकला। जब वो लोग alaska के जंगलों में गए तो वहां उन्हें एक बस नजर आई। उस बस का नाम था 142। जब उस ग्रुप के लोग उस बस में गए तो वहां उन्हें बहुत तेज बदबू आ रही थी। जब वह ध्यान से उस बस में देखते हैं तो वहां एक लाश पड़ी हुई थी। वो लोग उस लाश को देखकर डर जाते हैं और तुरंत ही पुलिस को फोन करते हैं। थोड़ी देर में जब पुलिस वहां पहुंचती है तो पुलिस उस लाश को उठाते हुए ये कहती है कि इस आदमी की बहुत दिनों से तलाश हो रही थी और इस आदमी का नाम chris mccandless है और वो व्यक्ति भी alaska में हाइकिंग करने आया था। अब इस कहानी को ध्यान से सुनना, क्योंकि जो इस आदमी के साथ हुआ वो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। हुआ कुछ यूं था कि वो आदमी भी alaska में हाइकिंग करने गया था। alaska में जाने से पहले एक नदी को पार करना पड़ता है। उस नदी का नाम है टकलानी। क्रिस उस नदी को पार करके उस तरफ चला जाता है और बहुत दिन वहीं पर बिताता है, जैसे पेड़ों के नीचे रहना, वहीं पर खाना ढूंढना, वहीं पर पानी ढूंढना और वहीं पर रहना। कुछ दिन तो वहां गुजार लेता है, लेकिन थोड़े दिन बाद उसको अकेलापन महसूस होता है। क्रिस को ऐसा लगता है जैसे वो यहाँ पर फंस गया है और वो यहाँ से नहीं निकल पाएगा। उसके बाद क्रिस ये सोचता है कि वो वापस अपने गांव चला जाएगा, लेकिन जैसे ही वो वहां से निकलने की कोशिश करता है तो उस नदी का लेवल बढ़ जाता है, क्योंकि उस नदी की यही खासियत, कभी उसमें पानी कम हो जाता है और कभी उसमें पानी बढ़ जाता है। लेकिन पानी इतना बढ़ गया था कि बहुत कोशिश करने के बावजूद भी क्रिस उस नदी को पार नहीं कर पा रहा था। क्रिस को जब ये बात पता चली कि अब वो इसको पार नहीं कर पाएगा तो वो बहुत ज्यादा दुखी हो गया और उसी बस में रहने लगा। लेकिन साथ में आपको एक फैक्ट भी बताता चल, यदि वो अपनी जगह से 800 मीटर दूर जाता तो वहां नदी पर एक केबल क्रॉस था जहां से वो नदी को पार कर सकता था। लेकिन क्रिस को इतना नॉलेज नहीं था और ना ही उसके पास कोई मैप था। लेकिन क्रिस की किस्मत खराब थी, वो उस केबल तक नहीं पहुंच पाया। उसके बाद क्रिस उसी बस में रहने लगता है।
क्रिस अब पूरी तरह से ये सोच लेता है कि थोड़े दिन में वो मरने वाला है, क्योंकि ना तो यहाँ कोई बचाने आएगा और ना ही उसके पास ज़्यादा दिन के लिए खाना है। अब आप इस डायरी को देखिए, ये क्रिस ने लिखी है, यानी कि क्रिस ने कौन से दिन क्या काम किया वो यहाँ पर लिखा हुआ है। क्रिस को वहाँ खाने को बेरीज मिलते थे, इसलिए जब भी वह बेरीज लेने जाता था तो अपने बस के पास एक पत्र छोड़ देता था। इस कागज़ पर लिखा है कि मैं यहाँ फंस गया हूँ और मुझे यहाँ से बचाइए। बात कोई मजाक नहीं है, यदि आपको ये कागज़ मिलता है और मैं आपको यहाँ ना मिलूं तो समझ जाना कि मैं शाम को आऊँगा, क्योंकि मैं खाना लेने गया हूँ और भगवान के लिए मुझे बचाइए। क्रिस अपने बस के पास कागज़ इसलिए छोड़ता था ताकि यदि मैं यहाँ ना रहूँ तो कोई आदमी आए तो मैं यहाँ हूँ ये पता उसको चल जाए और वो मुझे यहाँ से बचा ले। लेकिन हैरानी की बात है कि वहाँ पर कोई नहीं पहुँच पाता है। लेकिन इस डायरी को देखें तो ये 112 दिन तक इसमें एंट्री है और लास्ट में कुछ दिनों में सिर्फ लाइनें खींची हुई हैं, लेकिन 113वें दिन यहाँ पर कुछ नहीं है। यानी क्रिस की मृत्यु 113वें दिन हुई होगी। लेकिन हैरानी की बात तो यह है कि मृत्यु के 19 दिन बाद वो ग्रुप वहां पहुंचता है जिसके बारे में मैंने आपको शुरू में बताया, जो बस में गए थे और जिनको क्रिस की लाश मिली थी। जब क्रिस की लाश मिली तो साथ में बहुत सारा सामान भी मिला, जैसे ये डायरी और एक फोटो मिला। ये क्रिस का रियल फोटो है और साथ में एक कैमरा भी मिला। लेकिन जब क्रिस को ये पता चला कि उसकी मृत्यु होने वाली है, वो यहाँ से अब नहीं निकल पाएगा, तो उसने एक फोटो क्लिक की थी। क्रिस ने कैमरे में टाइमर सेट करके दूर जाकर एक फोटो क्लिक की थी, जो फोटो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। क्रिस के हाथ में कुछ पकड़ा हुआ था, उस पर लिखा था, मैंने अपनी जिंदगी बहुत अच्छी जी है, भगवान सबका भला करे, गॉड ब्लेस यू. और जो प्रेस के पास से डायरी मिली थी उसके लास्ट पन्ने पर यह लिखा था, खुशी का मतलब तभी निकलता है जब उसे बांटा जाए। ये कहानी पूरी दुनिया में फेमस हुई, इस पर बहुत सी किताबें भी लिखी गईं और फिल्में भी बन चुकी हैं। लेकिन अब बात करते हैं उस बस की। उस बस की ये बात तो हम सभी जानते हैं, जब भी कहीं दुनिया में किसी जगह पर कोई अजीब घटना घटती है तो लोग उन जगहों को देखने जाते हैं, और यहाँ भी यही हुआ। जब क्रिस की ये कहानी दुनिया भर में फेमस हुई तो लोग इस बस को देखने जाने लगे। लेकिन बात आती है उस नदी की, क्योंकि नदी हमेशा अपना लेवल बदलती रहे। होता ये था कि जो भी उस बस को देखने जाता था, उनके साथ भी वही होता था जो क्रिस के साथ हुआ। यानी वो लोग भी वहीं फंस जाते थे। कई बार ऐसा हुआ, बहुत से लोग वहाँ फंस गए और बहुत से लोगों की डूबने से मृत्यु हो गई। लेकिन सबसे बुरी बात ये थी कि जो लोग वहाँ फंस जाते थे तो पुलिस को उन्हें बचाना पड़ता था और ज़्यादातर पुलिस का समय बस इसी में बीतने लगा था। इससे पुलिस और प्रशासन पूरी तरह से परेशान हो गए थे, क्योंकि लोग हमेशा वहाँ जाते और वहाँ फंस जाते। पुलिस को उन लोगों को बचाना पड़ता। उसके बाद पुलिस प्रशासन ने सोच, इस बस का कुछ करना चाहिए। उसके बाद 2020 में एक ऑपरेशन किया गया। इस बस को उठाकर एक गवर्नमेंट जगह में रख दिया गया। उस बस को एक मिलिट्री के हेलीकॉप्टर से उठाकर लाया गया था। उसके बाद इस बस को नॉर्थ Alaska के एक म्यूजियम में रख दिया गया। आज भी ये बस वहीं पर है और आज भी बहुत से लोग इस बस को देखने जाते हैं। I hope video आपको पसंद आया होगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं।